दोस्तों, जब भी हम health insurance policy खरीदने जाते हैं तो हमारे मन में कई तरह के सवाल आते हैं, जैसे कि क्या इस पॉलिसी के लिए हम प्रीमियम ज़्यादा तो नहीं चुका रहे, क्या सिर्फ प्रीमियम देखकर पॉलिसी खरीदना सही है, या फिर health insurance policy का कवर कितने का होना चाहिए, या health insurance policy लेने की सही उम्र क्या है जिससे हमें पॉलिसी पर ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो। तो दोस्तों, चलिए आज समझते हैं उन तरीकों को जिससे आप health insurance policy को खरीदने में आपको आसानी होगी और आप उसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा ले पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो।
UB and company, बीमा लो बेफिक्र रहो।
दोस्तों, सबसे पहले बात करें तो हेल्थ इंश्योरेंस कब लेना चाहिए। दोस्तों, हेल्थ इंश्योरेंस का प्रीमियम आपकी एज पर डिपेंड करता है। जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती है हेल्थ इंश्योरेंस का प्रीमियम भी ज़्यादा होता है। अगर आप कम एज पर health insurance policy खरीदते हैं तो आपको कम प्रीमियम में एक बड़ा हेल्थ इंश्योरेंस का कवर मिल सकता है। इसके बाद अगर आपकी एज ज़्यादा होती है तो काफ़ी सारी कंपनियों में आपको हेल्थ चेकअप करवाना पड़ता है और हेल्थ चेकअप में कोई भी बीमारी डिटेक्ट होने पर कंपनी आपको पॉलिसी देने से ना भी कर सकती है। तो जैसे ही आपकी इनकम शुरू हो तो सबसे पहले आपको अपना हेल्थ इंश्योरेंस कवर ज़रूर ही ले लेना चाहिए। इसके बाद अगर बात करें तो हेल्थ इंश्योरेंस का कवर कितने का होना चाहिए, तो ये भी आपकी एज पर डिपेंड करता है। अगर आपकी एज 45 साल से कम है तो आप 5 से 10 लाख तक का हेल्थ इंश्योरेंस का कवर चूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपकी एज 45 साल से ज़्यादा है तो आपको 10 से 20 लाख तक का हेल्थ इंश्योरेंस का कवर लेना चाहिए, क्योंकि जैसे जैसे आपकी एज बढ़ती है वैसे वैसे आपको बीमा, बीमारी के चांसेस भी बढ़ते हैं। तो अगर आपकी एज 45 साल से कम है तो आप 5 से 10 लाख तक का हेल्थ इंश्योरेंस कवर ले सकते हैं, और अगर आपकी एज 45 साल से ज़्यादा है तो आपको 10 से 20 लाख तक का हेल्थ इंश्योरेंस कवर लेना चाहिए। इसके बाद ये आपकी फाइनेंशियल कंडीशन पर भी डिपेंड करता है कि आप कितने का सम इंश्योर्ड चूज़ करते हैं। लेकिन आजकल के हॉस्पिटल के खर्चों को देखते हुए आपको कम से कम 5 लाख तक का हेल्थ इंश्योरेंस कवर तो ज़रूरी लेना चाहिए। हेल्थ इंश्योरेंस लेते वक्त सही कंपनी का चुनाव करना भी बहुत ज़रूरी है। अगर आप सिर्फ प्रीमियम देखकर कंपनी का चुनाव करेंगे तो उसके बाद आपको क्लेम के समय पर काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे कि कई कंपनी के प्लान्स में लिमिट्स, सब लिमिट्स और को पेमेंट जैसी कंडीशंस होती है, जहां पर आपको प्रीमियम तो कम मिलता है, लेकिन जब आप क्लेम करते हैं तो उस टाइम पर लिमिट्स और सब लिमिट्स और को पेमेंट के कारण आपके कई सारे पैसे उसमें कट जाते हैं। जैसे कि कई कंपनी की पॉलिसी में एक लिमिट्स और सब लिमिट्स होती है, जैसे आपको कोई ऑपरेशन पर फिक्स इतना ही खर्चा मिलेगा, अगर इससे ज़्यादा का आप खर्चा करते हैं तो वो पैसा आपको अपनी जेब से देना पड़ता है। और को पेमेंट यानी कि अगर आपका बिल दस हज़ार का बना है और कंपनी के प्लान में उसमें दस परसेंट भी को पेमेंट है तो आपका एक हज़ार रुपया वहाँ पर कट जाता है। तो ऐसी लिमिट्स, सब लिमिट्स और को पेमेंट वाली जो पॉलिसी है, जो प्लान्स है, उससे आपको बचना चाहिए। तो इसलिए जब भी आप पॉलिसी खरीदते हैं तो उसके अंदर इस तरह की कोई कंडीशंस है या नहीं, इसकी जानकारी आपको ज़रूरी ले लेनी चाहिए, जिससे बाद में आपको क्लेम के समय पर पैसों की कटौती का सामना ना करना पड़े। इसके बाद कंपनी का चुनाव करते समय उसका क्लेम सेटलमेंट रेशियो देखना भी बहुत ज़रूरी है। इसके लिए आप ऑनलाइन नीचे डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक को यूज़ कर सकते हैं और ऑनलाइन सभी कंपनी का क्लेम सेटलमेंट रेशियो आप देख सकेंगे। दोस्तों, अब बात करते हैं कैशलेस फैसिलिटी की। जब भी आप health insurance policy खरीदने जाए तो आपको कैशलेस फैसिलिटी को ज़रूर ही ध्यान में लेना चाहिए। कैशलेस फैसिलिटी में सभी अलग-अलग बीमा कंपनियों के अलग-अलग हॉस्पिटल के साथ टाई अप होते हैं। आप जिस भी कंपनी का health insurance policy लेते हैं उसकी नेटवर्क हॉस्पिटल में अगर आप एडमिट होते हैं तो वहाँ पर आपको कैश पेमेंट नहीं करना पड़ता है। आप सिर्फ हॉस्पिटल में अपनी पॉलिसी दिखाते हैं और हॉस्पिटल कैशलेस फैसिलिटी के अंतर्गत आपको कैशलेस सुविधा प्रोवाइड करता है। तो दोस्तों, जब भी आप health insurance policy खरीदने जाए तो सबसे पहले आपको देखना है कि आपके सिटी में किस कंपनी का कैशलेस नेटवर्क सबसे ज़्यादा बड़ा है। अगर आप ऐसी कंपनी का चुनाव करते हैं तो आपको क्लेम के समय पर अच्छी कैशलेस सुविधा मिल सकती है। कैशलेस नेटवर्क का लिस्ट देखने के लिए नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिया हुआ है, जिस लिंक पर जाकर आप सभी अलग-अलग कंपनी के कैशलेस नेटवर्क का लिस्ट देख पाएंगे। इसके बाद आता है पूर्व बीमारियों के बारे में सही-सही जानकारी देना। अगर पॉलिसी खरीदते वक्त आपको पहले से कोई बीमारी है या आपने कोई ऑपरेशन कराया हुआ है तो आपको अपनी इंश्योरेंस कंपनी को इसकी सही-सही जानकारी देनी चाहिए, जिससे क्लेम के टाइम आपको क्लेम प्रोसेस में आसानी रहेगी। अगर आप अपनी बीमारी को छुपाते हैं तो बाद में आपको क्लेम के टाइम पर प्रॉब्लम होगी और आपका क्लेम रिजेक्ट भी इसके कारण हो सकता है। तो जब भी आप health insurance policy खरीदें तो आपको अपनी सभी पुरानी बीमारियों के बारे में हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी को प्रपोजल फॉर्म के अंदर सही सही जानकारी देनी चाहिए। तो दोस्तों, ये थी वो पांच जानकारी जिसका ध्यान आपको पॉलिसी लेते वक्त रखना है। आज का हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें। तो आज के लिए बस इतना ही। देखते रहे बी स्मार्ट। Thank you.
UB and company, बीमा लो बेफिक्र रहो।